गुड मॉर्निंग विद्यार्थियों, आप सभी का मैं स्वागत करता हूं EAD परिवार के साथ हमारे सभी विद्यार्थियों का एक बार फिर से मैं स्वागत करता हूं आप सभी विद्यार्थियों का करंट अफेयर क्लास में, जो कि हमारी मॉर्निंग में डेली छह बजे स्टार्ट होती है और छह से लेकर सात बजे तक आपकी ये क्लास रहती है डेली, ठीक है। तो सभी विद्यार्थी एक बार क्लास को शेयर करेंगे उन सभी ग्रुपों में, जिन भी ग्रुपों से आप लोग जुड़े हो उन ग्रुपों में एक बार क्लास को शेयर भी करेंगे और साथ साथ विद्यार्थी जैसे जैसे आप लोग लाइव आते हो तो वीडियो को लाइक भी करना आप लोगों को। और इस समय पर मैं यही कहूंगा आप विद्यार्थियों को, मॉर्निंग बच्चे आपका डेली हम लोग जो शुरुआत करते हैं कुछ अच्छे से शुरुआत करते हैं, तो चलेगा स्टार्ट करेंगे हम लोग। देखिएगा पहले आप लोगों को क्वेश्चंस किस तरह से मिलते हैं, ऑब्जेक्टिव रूप में आपको क्वेश्चन मिल रहे हैं जो पीआईबी के अकॉर्डिंग, नेशनल न्यूज़पेपर, इन सभी को देखते हुए आप लोगों, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर पहला सवाल क्या दिया गया विद्यार्थियों, क्वेश्चन क्या पूछा गया, which actor has won the best actor award 93 Oscar award 2021। जो एकेडमिक अवार्ड 2021 में दिए गए, तो ऑस्कर अवार्ड जो दिया गया आपका बेस्ट एक्टर का, तो किसे दिया गया, ठीक है ना। तो बेस्ट एक्टर का खिताब किसने जीता है, ऐसा सवाल आपसे पूछा जाता है, तो आपका आंसर क्या बनेगा यहाँ पर मेरे विद्यार्थियों, आपका आंसर क्या बनना चाहिए, देखिएगा इसका राइट आंसर क्या बनेगा मेरे विद्यार्थी, आपका आंसर आएगा बच्चे यहाँ पर क्या, एंथोनी बच्चे आपका हॉपकिंस, ठीक है ना। एंथोनी हॉपकिंस को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया, ठीक है। एंथोनी हॉपकिंस को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया, ठीक है। चलेगा, देखिए इस वर्ष के लिए ऑस्कर में बच्चा कई स्तरों पर ऐतिहासिकता देखने को मिली है, ठीक है। तो याद रखिएगा इसी को आपका क्या कहा जाता है विद्यार्थियों, एकेडमिक अवार्ड भी कहा जाता है। पूछा भी जाता है कि विश्व भर में सबसे बड़ा फिल्मों के क्षेत्र में, फिल्म के क्षेत्र में दिया जाने वाला सबसे बड़ा अवार्ड कौन सा है, तो आपका ऑस्कर अवार्ड आएगा। सबसे बड़ा अवार्ड कौन सा आपका, ऑस्कर अवार्ड। और उसके साथ साथ विद्यार्थी आपसे पूछा जाता है इसका दूसरा नाम क्या आपका, इसी को एकेडमिक अवार्ड के नाम से भी जानते हैं, इसी को एकेडमिक अवार्ड के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। चलिए आगे देखिएगा, बिल्कुल दूसरा सवाल आपका यही बनता है कि सर ये बताएगा कि बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड यानी कि सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड जो ऑस्कर के लिए दिया गया 93 में, तो ये किसे दिया गया, ठीक है। 93 में ऑस्कर अवार्ड में हम लोग बात करेंगे बेस्ट जो फीमेल कैटेगरी में, तो ये किसे दिया गया बच्चा आपका, फ्रांसिस आपका मैकडोनल्ड को दिया गया, समझो मैकडोरमेंट को, सॉरी मैकडोरमेंट आपका फ्रांसिस बच्चा आपका किसे, मैकडोरमेंट को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया, जो कि विश्व भर में फिल्म के क्षेत्र में दिया जाने वाला सबसे बड़ा अवार्ड है। अगर मैं बात करूंगा भारत में फिल्म के क्षेत्र में, तब आएगा आपका कौन सा, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार। भारत में अगर फिल्म के क्षेत्र में और विश्व भर में सबसे बड़ा कौन सा होगा आपका, ऑस्कर अवार्ड होगा, ठीक है। विश्व भर में तो ऑस्कर हो गया आपका, और भारत में कौन सा हो गया मेरे विद्यार्थियों, तो भारत में आएगा आपका, समझो दादा साहब फाल्के अवार्ड। चलिए आगे देखिएगा मेरे विद्यार्थी, आग, अगला सवाल यहाँ पर ई पंचायत से जुड़ा आपका, which state has won the e panchayat award 2021 in which category, ठीक है ना। यहाँ पर क्या दिया गया, यानी कि कैटेगरी वन, समझो श्रेणी वन के लिए, श्रेणी वन के लिए ई पंचायत पुरस्कार 2021 किसने जीता आपका, ठीक है। ई पंचायत पुरस्कार लास्ट टाइम पर आपके हिमाचल प्रदेश को इससे सम्मानित किया गया था। लास्ट टाइम पर आपका हिमाचल प्रदेश को सम्मानित किया गया था। इस बार किसे दिया गया विद्यार्थी आपका, इस बार दिया गया अपने उत्तर प्रदेश को। देखिएगा इस बार कैटेगरी वन के लिए यानी कि श्रेणी वन के लिए आपका, या हम लोग कह सकते हैं ई पंचायत पुरस्कार 2021 के लिए किसे सम्मानित किया गया, उत्तर प्रदेश राज्य सरकार को किया गया। बाकी आप लोगों को मैंने बताया कि भारत में पंचायतों को जो एक आपका संवैधानिक दर्जा प्राप्त हुआ वो किस वर्ष हुआ, आप लोग कमेंट्स में बताएंगे विद्यार्थियों, मुझे कमेंट्स करके बताएगा आप लोग बच्चा कि भारत में जो पंचायतें हैं आपकी, पंचायतों को जो संवैधानिक दर्जा प्राप्त हुआ कब हुआ आपका, तो ये हुआ था तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बयानवे के तहत। ये लागू कब हुआ था, 24 अप्रैल को लागू होता है, कब, उन्नीस सौ तिरानवे में, ठीक है, 1993 में ये क्या होता है, लागू होता है। आ रहा है समझ में आपको, तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बयानवे के तहत और 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे में क्या हो जाता है, लागू होता है, ठीक है ना। चलेगा नेक्स्ट बढ़ेंगे। उत्तर प्रदेश सरकार को ई पंचायत पुरस्कार 2021 में जो आपका कैटेगरी वन में पहला स्थान प्राप्त किया, यानी कि जो श्रेणी वन में क्या करा आपका पहला स्थान प्राप्त करा। इसके बाद दूसरे नंबर पर असम है, तीसरे नंबर पर छत्तीसगढ़, जबकि ओडिशा और तमिलनाडु तीसरे स्थान पर रखेंगे, ठीक है, ऐसा कहा गया। सॉरी, असम और छत्तीसगढ़ आपके दूसरे नंबर पर है, जबकि ओडिशा और तमिलनाडु आपके तीसरे स्थान पर है। पहले नंबर पर अपना उत्तर प्रदेश आ गया, दूसरे नंबर पर असम, छत्तीसगढ़ और तीसरे नंबर पर कौन सा आ गया आपका, ओडिशा और तमिलनाडु। तीसरे नंबर पर ओडिशा और तमिलनाडु मेरे विद्यार्थियों, ठीक है। चलेगा आगे देखिएगा यहाँ पर क्या दिया गया मेरे विद्यार्थियों, एनसी बच्चे आपका डेस्क की बात की गई कि नए एमडी और सीईओ के रूप में किसे चुना गया, तो ये चुना गया आपका अरुण बच्चा आपका रेस्टी को चुना गया। देखेगा बहुत ही महत्वपूर्ण चीज आपका यहाँ पर क्या पूछा गया, मार्केटिंग रेगुलेटर सिक्योरिटी बच्चा आपका exchange board of India have given approval appoint बच्चा आपका अरुण रेस्टी किसमें एमडी और यहाँ पर एनसीडीएक्स की बात की गई, ठीक है ना। तो नेक्स्ट यहाँ पर याद रखिएगा किसके द्वारा चुना गया, सेबी के द्वारा इन्हें अपॉइंट किया गया। याद रखिए मेरे विद्यार्थियों, सेबी की अगर हम लोग बात करेंगे, SEBI security exchange board of India, SEBI जो भारत में।
शेयर मार्केट की हम लोग बात करेंगे, यानी कि आपका ये क्या करता है, आप समझो जो शेयर मार्केट है उसे रेगुलेट करने की ज़िम्मेदारी किसके पास है? सेबी के पास है। ये पूछा भी जाता है, भारत में शेयर बाज़ार को नियंत्रित करने वाली जो संस्था है वो कौन सी आपकी? सेबी है मेरे विद्यार्थी, ठीक है। और सेबी की स्थापना कब हुई थी? 1988 में हुई थी। वर्तमान समय पर अजय त्यागी, लास्ट टाइम पर हमारा जो लॉकडाउन लगा था उसके बाद इनका कार्यकाल बढ़ा था, अब तो दोबारा से लग गया तो दोबारा इनका कार्यकाल भी बढ़ जाएगा, ठीक है ना। चलेगा अगले सवाल पर क्या दिया गया, सवाल नंबर जो दसवां दिया गया, पूछता है कि निम्नलिखित में से किसने बार्सिलोना ओपन टेनिस टाइटल 2021 जीता। एक एक सवाल आपके सिलेक्टेड सवाल है, यही सवाल आपको क्विज में भी मिलेगा, यही सवाल आपको वन लाइनर में भी देखने को मिलेगा, यानी कई सारे सवाल आपको अलग अलग जगहों पर देखने को मिलता रहेगा, ठीक है। और मैं अपने सभी विद्यार्थियों को यही मैसेज दूँगा भी यहाँ से बच्चा आपका ईडी परिवार की तरफ से। और मैं जब सदस्य की बात करता हूँ तो जिस भी विद्यार्थी ने हमसे बात करी होगी या मुझसे व्हाट्सएप पर बात करी होगी, देखो जिन तो जितना भी हमारे पास समय होता है विद्यार्थी, हम लोग आप लोगों के साथ बिल्कुल बात करते हैं आप लोगों का, क्योंकि इस समय पर जो स्थिति है, जो हवा है विद्यार्थियों, कहीं ना कहीं उसमें लोगों में बहुत सारा डर भी है। तो उस डर से मैं यही कहूंगा, अगर कहीं पर यह समस्या से आप लोग जूझ रहे हो तो इस डर को थोड़ा कम करिएगा, बाकी सब ठीक होगा। क्योंकि देखिएगा डरने से उस चीज से लड़ने की क्षमता हमारी और कम हो जाएगी, ठीक है ना। अगर हम लोग कहते हैं कि कोविड से लड़ने की क्षमता और कम हो जाएगी, ठीक है, जो हमारी इम्यूनिटी सिस्टम है वो खुद ही बच्चा अगर अस्थिर हो गया तो रोग प्रतिरोधक क्षमता वैसे ही क्या हो जाती है, कम हो जाती है, ठीक है। तो इस समय पर आपको पेशेंस रखना है। इस समय पर मेरे विद्यार्थियों यदि कहीं पर कोई दिक्कत हो जाती है तो खुद ही बच्चा आपको सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ना है, ठीक है, चलेगा। और बाकी तो आपको बताया, इससे बचने का सबसे आसान तरीका यही है कि घर पे रहिएगा, अपना स्टडी रूम को इस बार बहुत अच्छे से सजाएगा, डेकोरेट करिएगा। जो आपका स्टडी रूम है ना उसे अच्छे से डेकोरेट करिएगा कि ये देखिएगा लॉकडाउन के दौरान मैंने अपने स्टडी रूम को इस तरह से बनाया, ठीक है, मैं इस तरह से अपनी तैयारी कर रहा हूँ। जैसे कल हमारे विद्यार्थी कहते हैं कि सर मैंने तो प्रिंटर ही ले लिया। चलो अच्छी बात है कि प्रिंटर ले लिया, लेकिन अब देखो अगर कोई विद्यार्थी अगर गांव से है तो गांव में तो संभव नहीं है, प्रिंटर ढूँढने के लिए काफी दूर जाना पड़ेगा, है ना। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या आएगा विद्यार्थी आपका, राफेल नडाल। पूछ लेता है कि राफेल नडाल कौन सी कंट्री को रिप्रेजेंट करते हैं, पूछ लेता है आपका नोवाक जोकोविच कौन सी कंट्री को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है, और रॉजर फेडरर कौन सी कंट्री को रिप्रेजेंट करते हैं। ऐसा सवाल भी आपका कई बार एग्जाम में पूछा गया। आगे देखिएगा क्वेश्चन नंबर देखिएगा आपका, किस देश ने अपने पहले मंगल ग्रह के बच्चे आपका रोवर नाम को क्या दिया गया आपका? ज्यूरोंग रखा है, ठीक है ना। किस देश ने अपने पहले मंगल ग्रह के रोवर मिशन को क्या नाम दिया गया आपका? ज्यूरोंग रखा है। Which country name the first ever the Mars rover Zhurong करके बात की गई आपका, ठीक है, ज्यूरोंग रखा गया। चीन या पर रसिया दिया गया, जापान या वियतनाम, तो ये काम कौन कर सकता है विद्यार्थी आपका? बिल्कुल चाइना के द्वारा इसका नाम क्या रखा गया आपका? ज्यूरोंग रखा गया, ठीक है, ज्यूरोंग रखा गया। चलेगा, ठीक है ना मेरे विद्यार्थियों, चलेगा, चीन इसका राइट आंसर आएगा, ठीक है। अब देखिए मेरे विद्यार्थी आपसे चीन से क्या क्या सवाल पूछा जा सकता है। हाँ, कल इवनिंग में एक सवाल कराया था मैंने आप लोगों को, ब्राजील की करेंसी, तो शायद मैंने आपको पीसो बता दी फ्लो में, क्योंकि बच्चा समझो तो ब्राजील की जो करेंसी है ब्राजीलियन रस रियल है बच्चा, ठीक है, ब्राजीलियन रियल है। तो अनिल विद्यार्थी ने मुझे मैसेज भी किया था, अगर कभी कभार ऐसा होता है कि मैं फ्लो में आपको कुछ और आंसर बता देता हूं तो उसका स्क्रीनशॉट लेके मुझे व्हाट्सअप कर दीजिएगा, जिससे कि मैं अगली क्लास में उसे क्लियर कर दूं आप लोगों को, ठीक है ना। चलेगा। तो चीन के सबसे पहले तो करेंसी पूछ लेता आपसे, तो इसकी करेंसी क्या विद्यार्थी आपका? युआन यहाँ की करेंसी हो गई, रेम्बिल युआन यहाँ की क्या हो गई? करेंसी हो गई। जबकि यहाँ का जो नेशनल गेम है तो उसे क्या कहते हैं आपका? टेबल टेनिस के नाम से जाना जाता है। चीन की जो नेशनल गेम है, चीन का जो राष्ट्रीय खेल है वो टेबल टेनिस हो गया। उसके बाद मेरे विद्यार्थियों यहाँ की पार्लियामेंट को नेशनल क्या कहा जाता है बच्चा आपका? पीपल्स का आपका असेंबली या कांग्रेस के नाम से जानी जाती है। एनपीसी नेशनल पीपल कांग्रेस कह सकते हैं, या एनपीए बच्चा आपका यानी कि नेशनल पीपल यहाँ पर असेंबली के नाम से जाना जाता है आपका, ठीक है। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे अगला सवाल। अगला सवाल देखिएगा, हाल ही में भारत के किस महिला बच्चा आपका रिकवर टीम ने तीरंदाजी में विश्व कप स्टेज में आपका गोल्ड मेडल जीता, ठीक है। यहाँ पर क्या पूछा गया, रिसेंटली विच इंडियन वुमेन बच्चा आपका recurve team won the gold medal बच्चा आपका आर्चरी आपका वर्ल्ड कप स्टेज की बात की गई, तो ये जीता आपका किसके द्वारा? बिल्कुल दीपिका कुमारी के द्वारा। देखिएगा दीपिका कुमारी किससे हमारी? शूटिंग से मेरे विद्यार्थियों, किससे? शूटिंग से संबंधित है, ठीक है। जैसे जैसे आप सभी विद्यार्थी लाइव आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक भी करते रहेगा, वीडियो को लाइक भी करना आप लोगों को। चलेगा, नेक्स्ट देखेंगे अगले सवाल पर। अगला सवाल दिया गया, खेलो इंडिया यूथ गेम 2021 का चौथा एडिशन किस शहर या राज्य में आयोजित किया जाएगा? देखिए पहले तो हमारा हरियाणा स्टेट था, पहले हमारा कौन सा था विद्यार्थियों? हरियाणा स्टेट था, लेकिन अब क्या कह दिया आपका कि यानी कि ये खेलों का आयोजन वर्तमान परिस्थिति को देखते हुए दिल्ली और हरियाणा के कुछ अलग अलग जगहों को सिलेक्ट किया गया। खेलो इंडिया यूथ गेम की मैं अगर बात कर रहा हूं तो देखिएगा इसके बारे में मैं आपको काफी कुछ चीजें पहले बता चुका हूं और ये बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है मेरे विद्यार्थियों। यहां से पिछले कई सारे एग्जाम को उठाएगा, हर एग्जाम में एक सवाल आपको देखने को मिलता है, ठीक है। तो देखिए मेरे विद्यार्थियों, खेलो इंडिया यूथ गेम। क्या मेरे विद्यार्थियों? खेलो इंडिया यूथ गेम। इसकी शुरुआत कब से हुई थी आपकी? तो 2018 से हुई थी। दूसरी बार कब हुआ ये खेल आपका? तो 2019 में हुआ। तीसरी बार कब हुआ मेरे विद्यार्थियों? 2020 में हुआ। और इस वर्ष कब हो रहा आपका? 2021 में हो रहा, ठीक है। 18 में दिल्ली, 19 में पुणे महाराष्ट्र, 20 में गुवाहाटी असम, ठीक है। इस खेल में देखिएगा, ये जो खेलो इंडिया स्कूल गेम आपका, इसमें अंडर बच्चे आपका 17 17 साल तक के एथलीट इसमें भाग लेते हैं। और याद रखिएगा मेरे विद्यार्थी आपका 2021 में अब ये खेल पहले तो आपका सिलेक्टेड था पंचकुला में होगा, पहले विद्यार्थी आपका क्या था, पंचकुला हरियाणा में होना है, लेकिन अब आपके अलग अलग स्थानों पे होगा, कम से कम आपके तीन चार जगह क्या किए गए, सिलेक्ट किए गए। तो 2021 में आपका कहां पर, हरियाणा और दिल्ली, इन दो जगहों पर होगा। अगर होगा तो समझो वर्तमान परिस्थिति को देखते हुए कोई लगता है कोई नींद नहीं बचा होगा, लेकिन फिर भी ये दो जगह आपका सिलेक्ट किया गया, आपका हरियाणा और दिल्ली के अंदर, वहां पर भी अलग अलग शहरों के अंदर ये खेल आयोजित होगा। पहली बार अलग अलग शहरों में आयोजित हो रहा है, वैसे आपका एक ही शहर में आयोजित होता था पहले। चलेगा 2021 में इसमें कितने खेल नए जोड़े गए? तो चार नए खेल इसमें शामिल किए गए। सवाल एसएससी जे के अंदर पूछा गया था कि 2021 में जैसे आपका पंजाब से जोड़ा गया बच्चे आपका, ठीक है, दूसरा जो पर दूसरा आपका केरल से जोड़ा गया, तीसरा मेरे विद्यार्थियों मणिपुर से जोड़ा गया, ठीक है, और चौथा आपका महाराष्ट्र से जोड़ा गया, ठीक है ना। इसमें चार खेल जोड़े गए, जैसे मलखम हो गया, मार्शल आर्ट आपका कहाँ का, मणिपुर में मार्शल आर्ट से जुड़ा हुआ आपका। उसी तरह से आपने देखा होगा पंजाब में तलवार और ढाल के साथ जो होता है आपका एक खेल, समझो उसे भी इस बार खेल की संज्ञा दी गई, खेलो इंडिया यूथ गेम में शामिल किया गया पंजाब से, ठीक है। तो अभी भारत के चार नए खेलों को इसमें शामिल किया गया, ठीक है ना। चलेगा, यहाँ पर क्या पूछा, खेलो इंडिया 2021 के लिए जो 21 नवंबर से लेकर 5 दिसंबर के बीच में होगा, तो बच्चा आपका दिसंबर तक पंचकुला देखिएगा, पंचकुला, अंबाला बच्चा आपका शाहाबाद, दिल्ली, चंडीगढ़ में आयोजित किया जाएंगे, ठीक है ना। इसमें अंडर 18 कैटेगरी, अच्छा अब अंडर 18 हो गया विद्यार्थियों, पहले अंडर 17 था, अब अंडर 18 हो गया, यानी कि 18 से विभिन्न खेल और गतिविधियों का आयोजन किया जाएगा। देखिएगा इसमें इस वर्ष क्या कर दिया आपका अंडर 18 कर दिया, पहले 17 हुआ करता था, अब अंडर 18 कर दिया आपका, ठीक है, जो 21 नवंबर से लेकर 5 दिसंबर के मध्य पंचकूला, अंबाला आपका शाहाबाद, दिल्ली और चंडीगढ़ में आयोजित किए जाएंगे। चलेगा।
नेक्स्ट देखिएगा मेरे विद्यार्थियों, ऑक्सफोर्ड आपका इकोनॉमिक्स ने 2021 के लिए भारत की जीडीपी विकास दर को कितना कम कर दिया। देखिए यहां पर पूछा गया ऑक्सफोर्ड इकोनॉमी हैज द बच्चा आपका लोअर इंडिया जीडीपी ग्रोथ आपका डोमेस्टिक प्रोडक्ट जो रेट की बात की गई, समझो तो ये कितना परसेंट कहे जाने की बात की गई आपका, तो ये कहा गया आपका दस दशमलव दो प्रतिशत। देखिएगा 26 अप्रैल 2021 को ग्लोबल बच्चा आपका फॉरकास्टिंग की बात करेंगे फ्रॉम ऑक्सफोर्ड इकोनॉमिक के द्वारा 2021 के लिए भारत की जीडीपी दर वृद्धि अनुमान बच्चा आपका 11.8 प्रतिशत से घटाकर कितना रख दिया, 10.2 प्रतिशत कर दिया गया। समझो ये ध्यान दीजिएगा, क्योंकि देखिए कोरोना वायरस को देखते हुए भारत में जो बढ़ते स्वास्थ्य बोझ के रोकने के लिए ठोस सरकारी रणनीति में कमी, समझो उसके कारण आपका जो तो 2021 में आपका कितना रहने की बात की गई, ऑक्सफोर्ड के द्वारा 10.2 प्रतिशत रहने की बात की गई मेरे विद्यार्थियों। चलेगा, चीन के पहले मंगल रोवर को क्या नाम दिया गया, तो अभी पढ़ा था हमने, तो हमने क्या नाम दिया गया था बच्चा उसे, बिल्कुल आपका जोरांग करके आपको बताया था, जुरोंग। देखिएगा <clears throat> what is the name of China first Mars rover की बात करेंगे तो यहाँ पर क्या आएगा आपका, जोरांग आएगा आपका, ठीक है। <clears throat> चलिए नेक्स्ट देखिएगा, सवाल नंबर आपका बाईसवां दिया गया, क्वेश्चन नंबर 22। क्वेश्चन नंबर 22 क्या कहता है, किस देश के साथ भारत ने अरब सागर में नौसेना अभ्यास वरुण, देखेगा यहां पर क्या नाम दिया गया, तो बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल आपका वरुणा करके, ठीक है ना, वरुणा करके, वरुणा समझो, वरुण आपका नौसेना अभ्यास आयोजित किया है। किस देश के साथ भारत ने नौसेना अभ्यास वरुण का आयोजन किया, ठीक है, तो यह किस देश के साथ किया गया आपका, बिल्कुल मेरे विद्यार्थियों फ्रांस के साथ, समझो आपका किसके साथ, फ्रांस के साथ वरुण अभ्यास किया गया। देखिए मेरे विद्यार्थियों आयोजित किया, ठीक है। देखिए मेरे विद्यार्थी आपका भारतीय और फ्रांसीसी नौसेना के द्वारा वरुण 2021 को कब आपका 25 अप्रैल से 27 अप्रैल तक कहां पर, अरेबिक सी के अंदर, ठीक है। तो ये नेवल एक्सरसाइज था आपका अरेबिक सी वाला पोर्शन। देखिएगा ये वाला पोर्शन आपका पूरा कौन सा है, ये पूरा का पूरा अरेबिक सी वाला पोर्शन आपको देखने को मिलता है। विद्यार्थियों आपसे एक सवाल पूछा जाता है, एक सवाल अक्सर आपने देखा होगा एग्जाम में या कभी आप अभ्यास पेपर देते हो तो उसमें देखा होगा, लक्षद्वीप की लोकेशन पूछता है। लक्षद्वीप आपको कौन से सागर में या कहां पर कौन सी खाड़ी में देखने को मिलेगा, ठीक है ना। लक्षद्वीप जो हमारा क्या एक आइलैंड है, अरेबिक सी में आपका, इंडियन ओशन में, या आपका गल्फ ऑफ मन्नार में, या बे ऑफ बंगाल। आपसे क्या पूछा जाता है, लक्षद्वीप जो भारत का क्या है, एक आपका यूटी भी है, यूनियन टेरिटरी भी आपका, समझो। तो इसकी लोकेशन पूछे, अरब सागर, हिंद महासागर, गल्फ ऑफ मन्नार या बे ऑफ बंगाल, तो कहां पर देखने को मिलेगा मेरे विद्यार्थियों, तो यहां पर, यानी कि इस लोकेशन में। तो ये कौन सा आपका अरेबिक सी वाला लोकेशन कहां पर मिलेगा, अरब सागर के अंदर आपको देखने को मिलेगा। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे विश्व बौद्धिक संपदा दिवस के रूप में वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल डे, समझो आपका क्या आएगा, वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी डे के रूप में प्रत्येक वर्ष हम लोग मनाते हैं। तो कब मनाते हैं आपका, तो ये 26 अप्रैल को ही मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 26 अप्रैल को वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल डे के रूप में मनाया जाएगा। ठीक है, देखिए मेरे विद्यार्थियों, क्योंकि देखो समय का थोड़ा अभाव रहता है और बहुत सारी चीजें स्वयं ही सारी चीजें आप लोगों को कलेक्ट करनी पड़ती है, लेकिन मैंने कहीं ना कहीं आप लोगों के लिए जब प्रोग्राम शुरू करा है तो कुछ थोड़ा सा आपका स्पेशल चीजें भी होनी चाहिए, और वो स्पेशल चीजें मैंने आपको किसमें रखा है, करंट अफेयर का जो प्रोग्राम शुरू करा है, ठीक है, उसे वहां पर स्पेशल देखो, क्योंकि विद्यार्थियों को लगना चाहिए कि हमें थोड़ा सा डिफरेंट क्या मिल रहा है, अलग वहां पर क्या मिल रहा है, ठीक है ना। और उस अलग को देने का सबसे बड़ी वजह यह है कि मैं अपने विद्यार्थियों को एक प्लेटफॉर्म पर जोड़ूं और उस प्लेटफॉर्म पर रेगुलर उन्हें वॉच करूं कि विद्यार्थियों का जो, क्योंकि देखो आपको जो क्विज दिया जा रहा है उस क्विज को मैं देखता हूं कि आप लोग कितना अटेम्प्ट करते हो, कितने मार्क्स आते हैं आप लोगों के, वो सारी चीजें देखने को, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे लगता है जैसे हमारे विद्यार्थी जो नए विद्यार्थी है, ठीक है ना, नए विद्यार्थियों के लिए सबसे बड़ी समस्या ये होती है कि करंट अफेयर शुरू कहाँ से करें। अब शुरुआत तो करनी होगी, कहीं ना कहीं से शुरुआत तो करनी होगी, लेकिन थोड़ा सा कि सर स्टार्टिंग में कुछ ऐसे टॉपिक जिससे कि हमारा कॉन्फिडेंस लेवल थोड़ा बढ़ जाए, जिससे जो बिल्कुल नया विद्यार्थी होता है। देखो ये जो चीजें मैं बता रहा हूँ ये तो उनके लिए कि जो मुझे पिछले दो तीन महीने से फॉलो कर रहे हैं तो उन विद्यार्थियों के लिए ठीक होता है, वो क्लास को देखते हैं और रेगुलर आपका कंटिन्यू करते रहते हैं कि उन्होंने नोट्स भी तैयार कर दिए। लेकिन जो बिल्कुल फ्रेशर होता है, बिल्कुल नया, उनके लिए थोड़ा दिक्कत आ जाती है, समझो। तो उनके लिए क्या करेंगे, जो हमारा प्रोग्राम शुरू हुआ है तो वहां पर क्या रखेंगे, जैसे इंपॉर्टेंट बच्चा आपका डे हो गए किसी भी मंथ के अंदर, अप्रैल मंथ है, अप्रैल मंथ के महत्वपूर्ण डेट हो गए और डेट के साथ क्या हो गया, थीम हो गया, एक लेक्चर हमारा पूरा बन गया, ज्यादा मुश्किल से हमारा 10 से 15 मिनट में कंप्लीट हो जाएगा। तो ये वीडियो वहां पर रख देंगे। जो मैंने कल मैं सोच रहा था, अगर एक दिन की छुट्टी ली तो उस छुट्टी में कहीं ना कहीं ये सोचा गया कि आप लोगों के लिए क्या विशेष किया जा सकता है, क्या अलग किया जा सकता है जो नए विद्यार्थी है। जैसे पूरे मंथ का अप्रैल मंथ की डेट हो गई और डेट के साथ आपका थीम हो गई, या हम उस डेट को क्यों मनाते हैं उसकी वजह भी जान लेंगे, तो आपके लिए आपका स्पेशल हो जाएगा, ठीक है। तो इसे भी हम वहां पर ऐड कर लेंगे। उसी तरह से जैसे एक्सरसाइज है, एक्सरसाइज को रख लेंगे, ठीक है ना। तो ये सारी चीजें वहां पर बच्चे मैंने प्रोग्राम को बहुत अच्छे लेवल पर ले जाने की बिल्कुल प्लानिंग करी है, तो उसमें आप लोगों का सहयोग बिल्कुल चाहिए होगा। चलेगा। तो यहाँ पर विश्व बौद्धिक संपदा दिवस के रूप में प्रत्येक वर्ष हम लोग 26 अप्रैल को मनाते हैं। 26 अप्रैल को ही विश्व भर में एक घटना हुई थी, कब? 1986 में। याद है आप लोगों को, बताएंगे हमारे पुराने विद्यार्थी बताएंगे। 26 अप्रैल।
26 अप्रैल 1986 में, 1986 में एक बहुत बड़ा डिजास्टर आया था। उस डिजास्टर का नाम बताएंगे मेरे विद्यार्थियों, क्योंकि इसी दिन हम लोग एक दिवस और मनाते हैं। इसी दिन 26 अप्रैल 1986 को एक डिजास्टर जो कैसा था आपका, एटॉमिक यानी कि परमाणविक क्या थी बच्चा, समझो आपदा थी, न्यूक्लियर आपका क्या था, आपदा थी। कहां पर? बिल्कुल चेरनोबिल करके नाम सुना था आपने, चेरनोबिल, ध्यान रखना आपको, चेरनोबिल की जो घटना थी, चेरनोबिल घटना कब हुई थी? इसी समय पर हुई थी, याद रखना आपको 26 अप्रैल 1986 को, ठीक है, 26 अप्रैल 1986 को। हाँ, यहाँ पर पूछ रहे मेरे विद्यार्थियों, मेरे विद्यार्थी मैं आप सभी को बताना चाहूंगा कि देखिएगा, मैं तो बिल्कुल एकेडमी के पास में रहता हूँ, ठीक है ना, अपना घर ही बच्चे यहीं पर पास में ही है, लेकिन <clears throat> शैलन सर, सोनवीर सर, अनु सर थोड़ा शहर से बाहर से आते हैं, यानी दूर से आते हैं, कम से कम 10-12 किलोमीटर दूर से आते हैं। तो शहर के अंदर लॉकडाउन है, देहरादून के अंदर आपका 3 तारीख तक मॉर्निंग में 5 बजे तक आपका लॉकडाउन है। लॉकडाउन नहीं बच्चे, कर्फ्यू लगा हुआ है, समझो कर्फ्यू लगा है तो इसमें आप मूवमेंट नहीं कर सकते। इस कारण से आपकी जो क्लासें है वो हो सकता है मेरे विद्यार्थियों, आपने देखा कल भी आपकी क्लास नहीं हुई, आज भी क्लास आपकी शायद ही हो पाएगी। अगर आगे सर लोग समझो तो क्या पता आपकी क्लास हो जाएगी, नहीं तो इस चीज़ के लिए आप लोग परेशान मत होना। और <clears throat> कहीं ना कहीं आप लोगों का जो कोर्स छूट भी जाएगा तो सर लोग बाद में कहीं ना कहीं कवर कर देंगे, इस चीज़ के लिए आप लोग परेशान मत होइएगा, ठीक है ना। चलेगा, आगे बढ़ेंगे हम लोग विद्यार्थियों। आपका अगला सवाल देखेगा, बौद्धिक संपदा दिवस 2021 के लिए विषय क्या था? तो इसका विषय रखा गया था बच्चा आपका आईपी एंड आपका एसईएमएस बच्चा आपका, ठीक है ना, taking your ideas and to market बच्चा आपका क्या रखा गया, आईपी एंड बच्चा क्या दिखा गया, एसएमईएस की बात की गई, टेकिंग आपका क्या दिया गया बच्चा आपका, taking your ideas to market की बात की गई, ठीक है। चलेगा, नेक्स्ट बनेंगे, विश्व बौद्धिक संपदा हर साल 26 अप्रैल को मनाया जाता है, प्रत्येक वर्ष का मनाया जाता है, ठीक है ना। इसमें पेटेंट की बात की गई, इसमें कॉपीराइट की बात की गई, ट्रेडमार्क की बात की गई, डिजाइन की बात की गई, समझो इन सब पर क्या लोगों को बढ़ावा देना, ठीक है ना। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे, किस टीम ने लंदन में फाइनल बच्चा आपका टोटनहम जो आपका हॉटस्पेयर की बच्चों हराकर लीग कप फुटबॉल को जीत दिया। यहाँ पर क्या दिया गया मेरे विद्यार्थियों, तो ये किसने आपका, तो मैनचेस्टर सिटी ने जीता आपका, किसने, मैनचेस्टर सिटी ने, ठीक है। आगे चलेंगे, संयुक्त राष्ट्र बाल कोष की बात की जा रही है, यूनिसेफ, यूनिसेफ के प्रमुख कौन है, यहाँ पर क्या पूछा गया, यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रंस फंड, यूनाइटेड नेशन बच्चे क्या दिया गया? चिल्ड्रंस फंड, जो आपका इमरजेंसी चिल्ड्रंस फंड की बात की जाती है। तो इसके हेड कौन है, प्रमुख कौन है बच्चा आपका? तो यहाँ पर कौन आएगा? हेनरिटा बच्चा आपका एस फोर की बात की गई, फोर की बात की गई, ठीक है। इसका मुख्यालय कहां पर है? न्यूयॉर्क, संयुक्त राज्य अमेरिका में। आगे देखिए मेरे विद्यार्थियों, सवाल मार्च मंथ के, अब इसके बारे में आप लोगों को काफी कुछ दिखेगा। रिवीजन का जब पोर्शन आता है आपका, तो हम लोग मार्च 2021 को रिवीजन कर रहे हैं और जनवरी से मैं आपको रिवीजन कराते हुए पहले लिया चुका हूं, ठीक है ना। जनवरी मंथ से आप लोगों को मैं रिवीजन करा रहा हूं, सभी विद्यार्थी याद रखेगा। और इस समय पर अपना ध्यान सीधा सीधा आपका कहां पर होना चाहिए? क्लास में होना चाहिए। अपने नोट्स को तैयार करते रहेगा, अच्छे से नोट्सों को तैयार करते रहेगा, ठीक है। आंसर देते रहेगा। 2025 तक के लिए अंतरराष्ट्रीय ओलंपिक आईओसी के अध्यक्ष के रूप में किस व्यक्ति को चुना गया? देखिएगा 2025 तक आईओसी के जो अध्यक्ष हैं वो कौन बने मेरे विद्यार्थियों? थॉमस बक बने आपके, ठीक है। अब देखिए आईओसी यानी कि आपको पता है कि 2020 में समर ओलंपिक खेलों का आयोजन होना था, लेकिन नहीं होगा। 2020 में नहीं हुआ आपका, 2021 में होगा कह के अब 2021 में जुलाई अगस्त को इसमें रखा गया, शेड्यूल किया गया। तो देखिए आईओसी, आईओसी के आपका इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी, ठीक है ना। आईओसी आपका बना कब था? तो आपने बताया सर ये 1894 में इसकी स्थापना होती है और मुख्यालय कहां पर आपका? तो लोसाने के अंदर, लोसाने यानी कहां पर? स्विट्जरलैंड के अंदर इसका मुख्यालय देखने को मिलता है, जिसके हेड कौन है? थॉमस बक हो गए, ठीक है। इसका मुख्य काम क्या होता है? जो समर ओलंपिक है और विंटर ओलंपिक, इन दोनों इवेंट को ऑर्गेनाइज कराने का काम किसका होगा? आईओसी का होगा, कि कौन सी कंट्री में होगा, ठीक है ना। ये ओलंपिक खेल आपके प्रत्येक चार साल बाद होते हैं। तो मैंने आपको क्या कहा था कि आपको फर्स्ट याद रखना है, आपको लास्ट याद रखना है और आपको नेक्स्ट याद रखना है, समझो। तो समर ओलंपिक यानी शीत का जो आपका क्या आता है, ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल पहली बार 1896 में हुए थे, कहां पर? एथेंस के अंदर। उसके बाद लास्ट टाइम पर अभी कहां पर हुए थे? तो ये हुए थे मेरे विद्यार्थियों रियो डी जेनेरियो में 2016 में, ब्राजील के अंदर रियो डी जेनेरियो में। जबकि नेक्स्ट का मतलब आपका अगला 2020 में होना था, नहीं हुआ, 21 में होगा कहां पर? टोक्यो जापान के अंदर। अभी कुछ दिन पहले ही मैंने आप लोगों को मेरे विद्यार्थियों जो करंट अफेयर क्लास आपने वीकली रिवीजन पढ़ा था, वहां पर मैंने आपसे सवाल पूछा कि रिसेंटली एक आपका बैंकिंग सेक्टर का एग्जाम होता है स्टेट के अंदर, कोऑपरेटिव बैंक, जो सहकारी बैंक होता है ना, डिस्ट्रिक्ट कोऑपरेटिव बैंक का एग्जाम होता है एक स्टेट के अंदर, वहां क्या पूछा गया था। और आपसे भी मेरा एक सवाल है, देखिएगा मैंने आपसे कहा ना कि डिस्ट्रिक्ट कोऑपरेटिव बैंक के अंदर ये सवाल, और बिल्कुल देखो मैं अगर पिटिशन की बात करूं तो मैं पहले से इस चीज को कहीं ना कहीं कह भी रहा था कि ऐसा सवाल बन सकता है। मैंने अपने विद्यार्थियों को बताया भी। देखिएगा सवाल क्या पूछा गया था कि जो टोक्यो है, टोक्यो यानी कि जापान की जो कैपिटल टोक्यो, जहां पर समर ओलंपिक खेलों का आयोजन होना है, तो ये जापान के कौन से द्वीप में आता है? जापान अलग अलग आइलैंड से बना है, होन्शू, क्यूशू बच्चा आपका इस तरह से द्वीप है ना। तो ये सवाल पूछा गया था कि जापान की जो कैपिटल टोक्यो है ये कौन से आइलैंड पर है, होन्शू में है कि आपका क्यूशू में है, इस तरह से दिया गया था। तो इस बार जरूर ढूंढेंगे आप लोग। वैसे मैंने आपको करंट में ये बता चुका हूं आप लोगों को, ठीक है ना, करंट में पहले बता भी चुका हूं इसके बारे में कि ये कहां पर है, ठीक है ना। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले सवाल पर। देखिए अगला सवाल क्या देखने को मिलेगा, साबरमती आश्रम अहमदाबाद में आजादी का अमृत महोत्सव का उद्घाटन किसने किया? सवाल क्या पूछा गया, अहमदाबाद से आजादी का अमृत महोत्सव का उद्घाटन किसने किया? ऐसा सवाल पूछा जाए तो हमारा आंसर क्या आएगा? नरेंद्र मोदी। मेरे विद्यार्थियों किसके द्वारा किया गया? नरेंद्र मोदी यानी कि भारतीय प्रधानमंत्री के द्वारा किया गया। देखिएगा आपसे सवाल पूछना थोड़ा सा चेंजेस हो जाएगा। जब आप एग्जाम हॉल में जाओगे तो वहां पर पूछना जाएगा कि 2021 में भारतीय प्रधानमंत्री के द्वारा आजादी का अमृत महोत्सव बच्चा कहां पर इसका उद्घाटन किया गया था, तब आपको आंसर क्या देखने को मिलेगा? साबरमती आश्रम अहमदाबाद। समझो यही सवाल आपका वहां बदल जाएगा, इसकी भाषा बदल जाएगी। समझो भारतीय प्रधानमंत्री के द्वारा आजादी का जो अमृत महोत्सव का उद्घाटन किया गया कहां पर? साबरमती, तो आपका अहमदाबाद, साबरमती आश्रम अहमदाबाद। इस वजह से सवाल मैंने कई बार आपको बता चुका हूं, जहां आप लोग गलती नहीं करेंगे, ठीक है। आगे देखिएगा, किसे भारत के नए मुख्य बच्चा आपका सांख्यिकीविद के रूप में नियुक्त किया गया? सांख्यिकीविद का मतलब होगा आपका CSI, chief statistician of India. समझो चीफ स्टैटिस्टिशियन ऑफ इंडिया की अगर बात करेंगे तो ये कौन चुनेंगे मेरे विद्यार्थी? आपका जीपी सामंत को चुना गया, ठीक है। प्रत्येक वर्ष 29 जून को, प्रत्येक वर्ष 29 जून को आप लोग किस रूप में सेलिब्रेट करते हो? तो 29 जून को हम लोग किस रूप में? बिल्कुल स्टैटिक डे के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। किस रूप में? स्टैटिक डे के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। प्रत्येक वर्ष आपका कब? 29 जून को। देखिए मेरे विद्यार्थियों, कब मनाया जाता है आपका? 29 जून को प्रत्येक वर्ष क्या मनाया जाता है? स्टैटिक डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है ना।
चलेगा, नेक्स्ट चलेंगे, सभी प्रारूपों में दस हजार अंतरराष्ट्रीय रन, क्या पूछा गया? सभी प्रारूपों में दस हजार अंतरराष्ट्रीय रन बनाने वाली भारत की पहली महिला क्रिकेटर कौन बन गई? तो ये कौन है मेरे विद्यार्थी आपका? बिल्कुल मिताली राज का नाम सुना है ना आपने, मिताली राज। देखिएगा किसका नाम आएगा, सभी प्रारूपों में दस हजार अंतरराष्ट्रीय रन बनाने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर कौन है? मिताली राज। कौन है मेरे विद्यार्थियों? मिताली राज का नाम आपने सुना होगा। चलेगा, दुनिया का सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर किसने बनाया? तो जापान के द्वारा विकसित किया गया, जिसका नाम क्या आपका? फुगाकू करके। जापान के द्वारा विकसित किया गया और इसका नाम क्या आपका? फुगाकू करके नाम दिया गया जापान, ठीक है ना। जापान के बारे में बताया विद्यार्थी आपको सवाल पूछा जाता है। आप सभी को पता है कि 2021 में जो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल यानी कि आपका कौन सा समर ओलंपिक का आयोजन होगा, तो कहां पर होगा मेरे विद्यार्थियों? टोक्यो जापान में होगा, ठीक है। जापान की जो पार्लियामेंट है उसे डायट कहते हैं, जापान की पार्लियामेंट को डायट के नाम से जाना जाता है। जबकि जापान की जो करेंसी है उसे येन, याद होगा आपको, येन के नाम से जानते हैं, ये भी याद रखेगा। और वर्तमान समय पर जापान के जो प्रधानमंत्री है उनका नाम क्या विद्यार्थी आपका? बिल्कुल योशिदा सुगा। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन पर। आत्मनिर्भर निवेशक मित्र पोर्टल किसके द्वारा जारी किया गया? देखिए मेरे विद्यार्थियों, ये किसके द्वारा विकसित किया गया विद्यार्थियों आपका? तो ये किया गया आपका department for promotion of industry and internal trade के द्वारा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बढ़ेंगे। जैसे जैसे आप लोग लाइव आ रहे हो वैसे वीडियो को लाइक भी करते रहेगा। जैसे मेरे विद्यार्थियों आप लोग लाइव आते हो वीडियो को लाइक भी करना, आपको शेयर भी करना है, ठीक है ना। और हमारा लक्ष्य होना चाहिए कि इस लॉकडाउन में विद्यार्थी आप लोग हर क्लास में 100 प्लस विद्यार्थी होने चाहिए, 100 प्लस विद्यार्थी क्लास में लाइव होने चाहिए, तभी हो पाएंगे जब आप लोग शेयर करोगे, ठीक है। देखिए टी ट्वेंटी में 3000 रन बनाने वाले पहले भारत जो बल्लेबाज है वो कौन है मेरे विद्यार्थियों? पहले बल्लेबाज कौन है? विराट कोहली। देखिएगा विराट कोहली वो बल्लेबाज है जिन्होंने टी ट्वेंटी में 3000 रन बनाने वाले पहले बल्लेबाज बन गए आपके, ठीक है। चलिए आगे देखिएगा अगला सवाल, centre for advance radiation shielding बच्चा आपका क्या दिया गया? जियो फॉर्मिकल, ठीक है ना। क्या दिया गया बच्चा आपका? जियो बच्चा आपका पॉलीमेरिकल की बात की गई आपका मटेरियल्स का उद्घाटन किस शहर में किया गया? तो ये किया गया आपका कहां पर? हैदराबाद या सॉरी आपका भोपाल के अंदर। कहां पर मेरे विद्यार्थियों? भोपाल के अंदर किया गया आपका, ठीक है। भोपाल शहर आपका मध्य प्रदेश की राजधानी भी है। यहाँ पर इंडियन बच्चा आपका समझो क्या देखने को मिलेगा आपको, तो याद रखना इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय। उसके साथ साथ मेरे विद्यार्थियों नेशनल जुडिशियल एकेडमी भी यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है ना। चलेगा। और मैं अपने सभी विद्यार्थियों को सूचित करना चाहूंगा यहां से, आप सभी विद्यार्थियों को पता होगा।
कि जो भारत में कोविड 19 वैक्सीनेशन की जो शुरुआत की गई, तो फर्स्ट स्टेज में 60 एबव यानी कि 60 साल से ऊपर के जो भी लोग थे उन्हें वैक्सीन, और इसके दो डोज होंगे बच्चा। पहला डोज आपका लगने के बाद, दूसरा डोज 28 दिनों के बाद, 28 दिन के बाद लगेगा, ठीक है ना। दूसरा बच्चा सेकंड स्टेज में 45 से लेकर 60 यानी 45 से ऊपर के जो भी लोग थे उनसे मिलकर आपका याद साठ, 60 साल तक के लोगों को लगाया गया दूसरे स्टेज में। अब तीसरा चरण, तीसरा चरण 18 से लेकर 45 वर्ष तक, 18 से लेकर 45 वर्ष तक। लेकिन एक चीज ध्यान देना मेरे विद्यार्थी, कहीं ना कहीं आप में भी एक डर होगा, सभी में एक डर होगा कि इस दौरान जो भीड़ बढ़ेगी, जैसा आपने देखा होगा पोलिंग बूथ, जब अगर जहां पर वोटिंग होती है आपका, तो वहां पर भी ऐसी लाइन लगाकर कई बार न्यूज चैनल में आपने देखा होगा, ये डर था। तो इसको देखेगा, इस वजह से मैं आपको बता देता हूं, तो 1 मई से इसकी शुरुआत हो रही है वैक्सीन की, और सभी लगाएं, बिल्कुल वैक्सीन लगाएं मेरे विद्यार्थियों, ध्यान दीजिएगा। उसके लिए जो भीड़ वाला जो आपका शिकायत थी, सर इसमें बहुत ज्यादा भीड़ हो सकती है, भीड़ की वजह से कोविड और फैल सकता है, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पर ध्यान दीजिए, उसके लिए क्या किया गया आपका, आपको ऑनलाइन रजिस्टर करना होगा, उसके हिसाब से आपको समय दिया जाएगा, समझो ऑनलाइन रजिस्टर करना होगा और समय दिया जाएगा। तो समय देखो, जब आपका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन रहेगा तो उसमें लिमिटेड हो सकता है, जिस सेंटर पर जितने लोगों की कैपेसिटी हो, क्योंकि उसमें कम से कम आधा घंटा वहीं पर रुकना होता है, समझो कम से कम हाफ आवर रुकना होता है। इंजेक्शन वैक्सीन लगाने के बाद कम से कम हाफ आवर बच्चों वहां पर आराम करना होता है ना, तो इसमें काफी समय लग जाता है एक समय पर। तो लगभग दिन भर में, जहां तक मुझे लगता है कि दिन भर में मुश्किल से 20-25 लोग, अगर एक ही सेंटर में आपका, तो एक सेंटर में 20-25 लोगों को ही क्या होगी, वैक्सीन लगाई जाएगी। जिस हिसाब से सेंटर होगा वो तो डिपेंड करता है कैपेसिटी पे, तो चलेगा। तो इस चीज का भी ध्यान देना। ओलंपिक के लिए क्वालिफाई प्राप्त करने वाले पहले भारतीय फेंसर कौन है? तो इनका नाम क्या है मेरे विद्यार्थियों? भवानी देवी। चलिए नेक्स्ट चलेंगे, अगला क्वेश्चन, किसने बच्चा आपका रिकॉर्ड कैटेगरी में देखेगा जो ग्रैमी अवार्ड, समझो किसमें, तो अवार्ड बच्चा record of the year category के लिए ग्रैमी अवार्ड जीता, तो ये किसने जीता बच्चा आपका? तो विली एलिस के द्वारा जीता गया आपका, ठीक है। अंतरराष्ट्रीय आर्थिक संबंधों पर अनुसंधान के लिए भारतीय परिषद के निदेशक के रूप में किसे चुना गया? क्या पूछा गया मेरे विद्यार्थियों? तो किसे चुना गया विद्यार्थी आपका? बिल्कुल यहां पर क्या आएगा, दीपक मिश्रा। किसे चुना गया? दीपक मिश्रा को चुना गया, ठीक है ना। किसे चुना गया आपका? दीपक मिश्रा। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले सवाल पर। किस अंतरिक्ष एजेंसी ने बच्चा आपका एटीट्यूडिनल विविधता, समझो यहां पर क्या दिया गया?
स्टडी बच्चा आपका एटोडाइनल आपका क्या दिया गया, वेरिएशन की बात की गई, अध्ययन करने के लिए साउंडिंग रॉकेट यानी कि आर एच, ध्यान दीजिएगा R H six five six zero, R S five six zero को लॉन्च किया है। तो ये किसके द्वारा किया गया आपका, तो बिल्कुल इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा किया गया, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा किया गया। प्रत्येक वर्ष विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस के रूप में मनाया जाता है तो 15 मार्च को। कब मनाया जाता है? 15 मार्च को। जबकि राष्ट्रीय कब आएगा आपका? 24 दिसंबर को, क्योंकि 1986 में इसी दिन कंज्यूमर राइट आपका क्या था, समझो भारत में उपभोक्ता अधिकार, उपभोक्ता अधिकार संरक्षण अधिनियम आया था 24 दिसंबर 1986 को। इस कारण हम लोग 24 दिसंबर को किस रूप में सेलिब्रेट करते हैं, तो हम लोग बच्चा आपका यानी कि उपभोक्ता समझो राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। आगे देखिएगा, अगला सवाल देखिएगा, विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस 2021 के लिए विषय क्या था? सवाल देखिएगा आपका क्या पूछा गया, विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस 2021 के लिए विषय क्या था? तो ये विषय था मेरे विद्यार्थियों, क्या रखा गया था इस वर्ष? बिल्कुल आपका है बच्चा आपका प्लास्टिक पॉल्यूशन की बात की गई, ठीक है ना, प्लास्टिक बच्चा आपका पॉल्यूशन। नेक्स्ट चलेंगे अगले सवाल पर, एटीके मोहन बागान को हराकर किसने फुटबॉल टीम ने बच्चा, किस फुटबॉल टीम ने आईएसएल 2020-21 आईएसएल इंडियन सुपर लीग जो आपका फुटबॉल टूर्नामेंट है, ये खिताब किसने जीता? तो मुंबई एफसी के द्वारा। ये सवाल मैं कई बार बता चुका हूं क्योंकि ये सवाल पूछा जाता है आपका। तो मुंबई बच्चा आपका किसने जीता? एफसी ने जीता। आईएसएल इंडियन सुपर लीग, जैसे आईपीएल क्रिकेट से है तो उसी तर्ज पर आपका आईएसएल होता है, इंडियन फुटबॉल लीग होता है आपका, समझो इंडियन फुटबॉल लीग होता है मेरे विद्यार्थियों। चलेगा आगे बढ़ेंगे अगले सवाल पर। अगला सवाल क्या दिया गया, सिक्सटी नाइन में, सिक्सटी नाइन में राष्ट्रीय वॉलीबॉल चैंपियनशिप आयोजित की गई थी 2021 में। ये कहां पर आयोजित की गई थी आपकी? तो ये आयोजित की गई थी आपका शहर देखेगा भुवनेश्वर, समझो भुवनेश्वर शहर अपना उड़ीसा राज्य में। भुवनेश्वर शहर में जो मैंने आपको पहला सवाल बताया था और अब तक मैंने अब कई बार एग्जाम में आ भी गया कि देखिएगा भारतीय रेलवे के द्वारा, भारतीय रेलवे के द्वारा आपका क्या लगाया गया, ई वेस्ट प्लांट लगाया गया। भारतीय रेलवे के द्वारा ई वेस्ट जो आपका प्लांट लगाया गया, तो कहां पर लगाया गया विद्यार्थी आपका? बिल्कुल भुवनेश्वर के अंदर ही लगाया गया। दूसरा लिंगराज मंदिर, समझो लिंगराज मंदिर भारत के बच्चे कहां पर आपको देखने को मिलेगा? तो ओडिशा राज्य के अंदर भुवनेश्वर में ही मिलेगा, ठीक है। चलिए मैं आपसे सवाल मंदिरों से जुड़े हुए सवाल पूछ लेता हूं, आप आंसर देते रहेगा। ये सवाल आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। कामाख्या देवी मंदिर, समझो कामाख्या देवी मंदिर, तो ये कौन से शहर में स्थित है? पहला सवाल मेरे विद्यार्थियों के लिए, ये कौन से शहर में स्थित है, ठीक है। दूसरा विरूपाक्षी मंदिर, देखिएगा मेरे विद्यार्थियों, विरूपाक्षी मंदिर, विरूपाक्षी टेम्पल बच्चा आपका कौन से शहर में स्थित है? इसका आंसर कमेंट्स बॉक्स में लिख के भेजेगा। और उसके बाद कौन सा आएगा आपका? मीनाक्षी, ठीक ना, मीनाक्षी मंदिर। देखिए ये क्वेश्चंस आपके एग्जाम में कई बार पूछे जाते हैं और आपने पेपरों में देखा भी होगा, कई एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आपने आंसर देना है कामाख्या देवी मंदिर। आपके सवाल जो विद्यार्थी अभी अभी आए हैं, सभी लोग बिल्कुल वीडियो को लाइक भी करने। हाँ, अनिल कुमार हमारे विद्यार्थी कहते हैं सर रिवीजन कराने का। देखो विद्यार्थी, <clears throat> क्योंकि देखिए आप लोगों को मैं जहां तक समझ पाता हूं मेरे विद्यार्थी, क्योंकि हमारे बहुत सारे विद्यार्थी जो टेक्निकल वाले हैं, मैं आपको बता देता हूं 2015 से और अब तक, पहले पहले एक डेढ़ साल आपका नॉन टेक्निकल वाले स्टूडेंट को कंपटीशन के कंपटीशन की मैं बात कर रहा हूं, तो पहले कंपटीशन वाले विद्यार्थियों को पढ़ाया और जहां तक उन्हें बहुत कुछ चीजें बताई, एक एक, एक क्वेश्चन अगर बताया तो उस क्वेश्चन से रिलेटेड बहुत सारी चीजें बताई, लेकिन जब एग्जाम देने के बाद विद्यार्थी वापस आया तो आउटपुट क्या था? जीरो था। जीरो क्यों? क्योंकि बच्चे बच्चे आपका अगर जनवरी से लेकर दिसंबर तक मैं एक ही सवाल के बारे में बहुत कुछ चीजें बता दूं और उसे समय समय पर आपको रिवीजन नहीं कराऊं तो वो क्या हो जाएगा? लगभग जीरो, क्योंकि बच्चा उसमें उलझन सी हो जाती है। जब एग्जाम हॉल में जाते हैं तो वो ऑप्शन वाला जो आंसर होता है ना, वो तो पहले ही क्लियर हो गया कि ये तो हो ही नहीं सकता, बाकी तीन में हम लोग उलझे रहते हैं, ठीक है। और आपने भी देखा होगा जब हम लोग बहुत ज्यादा किसी चीज को पढ़ लेते हैं तो उलझन सी हो जाती है, वो इस वजह क्योंकि हम अगर समय समय पर रिवीजन नहीं कर पाते हैं, ठीक है, समय समय पर आपका रिवीजन नहीं कर पाते हैं। चलेगा। तो कामाख्या देवी मंदिर हमारा गुवाहाटी में है, विरूपाक्षी मंदिर आपका कहां पर? हम्पी के अंदर होगा, और मीनाक्षी मंदिर आपका कहां पर? मदुरई के अंदर। हम्पी कर्नाटक, गुवाहाटी असम और मीनाक्षी मदुरई आपका कहां पर? तमिलनाडु के अंदर, ठीक है। तो चलेगा, आगे बढ़ेंगे। निम्नलिखित में से किसे अंतरराष्ट्रीय महिला सम्मान 2021 से सम्मानित किया गया? तो ये किसे सम्मानित किया गया मेरे विद्यार्थियों? ये सम्मानित किया गया आपका, समझो कौशल्या बच्चा आपका शंकर का नाम दिया गया, ठीक है। आगे देखिएगा, किस देश के साथ भारत ने खेल और युवा मामलों में सहयोग पर समझौता किया गया? तो किस देश के साथ आपका, तो ये किया गया मेरे विद्यार्थियों, किसके साथ? मालदीव के साथ। देखिएगा तो ये एमएस आपका शामिल किया गया, ठीक है। आगे देखिए, प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस के रूप में मनाया जाता है, नेशनल वैक्सीन डे के रूप में प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। तो ये कब मनाया जाता है आपका? तो ये 16 मार्च को मनाया जाता है। प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस के रूप में 16 मार्च को मनाया जाता है। किस रूप में? राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस के रूप में। आगे देखिए मेरे विद्यार्थियों, सवाल क्या पूछा गया? सवाल पूछा गया तिरसठवें ग्रैमी अवार्ड 2021 में किस बच्चा गायक को एल्बम बच्चा आपका क्या दिया? फोकलोर के लिए एल्बम ऑफ ईयर पुरस्कार जीता। यानी तिरसठवें ग्रैमी अवार्ड जो संगीत में दिया जाता है, तो किसने जीता मेरे विद्यार्थी आपका? तो ये जीता गया किसके द्वारा? बिल्कुल आपका टेलर बच्चा स्विफ्ट के द्वारा, ठीक है ना, टेलर स्विफ्ट के द्वारा जीता गया। क्या पूछा गया आपका? फोकलोर एल्बम के लिए, यानी एल्बम ऑफ द ईयर, इसकी कैटेगरी होती है। अभी <clears throat> यहाँ पर मैंने विली एलिस का नाम बताया तो उन्होंने अलग कैटेगरी में जीता था, उन्होंने रिकॉर्डिंग के लिए जीता था, समझो recording of the year category के लिए जीता था। और इन्होंने किसके लिए जीता आपका? तो फोकलोर के लिए, यानी कि किसके लिए? एल्बम ऑफ द ईयर के लिए पुरस्कार जीता था, ठीक है ना। नेक्स्ट बढ़ेंगे, किस वर्ष राष्ट्रीय कृषि ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड, समझो बच्चा आपका नाबार्ड की बात की गई, स्थापना कब हुई? तो 1982 में हुई थी, 1982 में हुई थी। तो वर्तमान समय पर नाबार्ड के अध्यक्ष कौन है? यदि आपसे सवाल पूछा जाए तो आपका आंसर क्या बनेगा कि वर्तमान समय पर नाबार्ड के, नाबार्ड का मतलब क्या होता है? National Bank for Agriculture and Rural Development, National Bank for Agriculture and Rural Development इसका क्या होगा बच्चा? तो आपका नाम होगा, ठीक है। तो चलेगा अगला सवाल, मालदीव की मुद्रा क्या है? क्या पूछा गया? मालदीव की मुद्रा क्या है मेरे विद्यार्थियों? रुपया आएगा। मालदीव की क्या है? रुपया, रुपया नहीं बच्चा आपका रुपया करके आएगा, ठीक है ना। मालदीव की करेंसी क्या है, ठीक है। चलिए अगला सवाल, अप्रैल 2021 में किस बच्चा प्रधानमंत्री का जो, तो ठीक है ना, तो आना तय था आपका कहाँ के? ऑस्ट्रेलिया के। लेकिन यहाँ पर ध्यान दीजिएगा आपका, सॉरी यूके, आपका यूके प्रधानमंत्री का भारत आना तय था, लेकिन अभी तक बच्चा आपका, ठीक है ना, तो याद रखिएगा अप्रैल तो समाप्त होने वाला आपका। आगे देखिए, भारतीय प्रधानमंत्री जिन्होंने किस राष्ट्र के प्रधानमंत्री के साथ आपका एक क्या करी थी, वर्चुअल बैठक करी थी, तो ये करी गई थी किसके साथ? फिनलैंड के साथ, जहां पर भारत ने स्वास्थ्य क्षेत्र में कुछ समझौते किए थे भारत ने, समझो जैसे नाइजीरिया के साथ आपका बाह्य अंतरिक्ष की बात करेंगे हम लोग, या सैटेलाइट आपका रिसर्च के लिए आपका क्या गया समझौता किया गया। उसी तरह से फिनलैंड के साथ स्वास्थ्य क्षेत्र में समझौता किया गया। उसी तरह से आपसे डेनमार्क के लिए ऊर्जा सेक्टर में, डेनमार्क के साथ किसमें, पावर सेक्टर में समझौता किया गया, ठीक है ना। चलेगा नेक्स्ट बढ़ेंगे अगले सवाल पर। तो यहाँ पर क्या दिया गया कि प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा निम्नलिखित में से किस बुक का आपका किण्वन क्या किया गया, संस्करण आपका लॉन्च किया गया, तो किसका आपका, तो विद्यार्थी यहाँ पर क्या आएगा, भगवत गीता। तो ये थे हमारे आज के महत्वपूर्ण सवाल एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। अब तक के जो मैं आप लोगों के सवाल देख रहा था, पहला सवाल यही था हमारे विद्यार्थियों का कि सर बाकी क्लासें कब से होगी, तो उसके लिए मैं आपको बता देता हूं मेरे विद्यार्थियों, उत्तराखंड के अंदर जो देहरादून बच्चा आपका जगह है, ठीक है ना, देहरादून डिस्ट्रिक्ट में।
पांच यानी कि आपका तीन तारीख को, ठीक है ना, तीन मई और मॉर्निंग में पांच बजे तक क्या बच्चा आपका कर्फ्यू लगा हुआ, समझो कोरोना कर्फ्यू के नाम से आपका कर्फ्यू है, जिसमें जो अपने प्राइवेट बच्चे आपका व्हीकल होता है उससे आप लोग क्या इधर उधर मूव नहीं कर सकते हो, यानी कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट से तो जा सकते हैं लेकिन वो भी किसी जरूरी काम के लिए, ऐसा नहीं कि आप बिना कहीं घूमने चले गए पब्लिक ट्रांसपोर्ट से, ठीक है। तो इस कारण से सोनवीर सर, शैलेंद्र सर और अनु सर की क्लास नहीं हो रही है, यानी ना तो यूट्यूब पर और ना ही बच्चा आपका पेड कोर्सेज पर, ठीक है। अगर होगी तो आप लोगों को अपडेट मिल जाएगा, समझो अगर क्लास होगी तो। उसके साथ साथ मैं अपने सभी विद्यार्थियों को अपडेट करना चाहूंगा, 28 अप्रैल यानी 28 अप्रैल आज की डेट की तारीख की मैं बात कर रहा हूं। आज बच्चा आपका EAD जो कोर्सेज है उन कोर्सेज में अलग अलग जगह पर यदि आपको आवश्यकता है किसी कोर्स के अंदर एनरोल होने की, तो आप लोग एक बार एप्लीकेशन पर जाएगा और एप्लीकेशन के माध्यम से आपको पता चल जाएगा, चाहे वो आपका ELECTRICAL है, चाहे इलेक्ट्रॉनिक्स है, चाहे आपका मैकेनिकल है, चाहे आपका सिविल है, और सभी ब्रांच के जो अन्य जो हमारे फैकल्टी मेंबर जो यहाँ पर हैं या हमारे टीम मेंबर जो बच्चे आपका बैक कैमरा जो रहते हैं ना, बच्चा सामने तो हम लोग हैं लेकिन बैक कैमरा जो लोग रहते हैं, आज उनसे भी इंट्रोड्यूस करा के वही आप लोगों को अपडेट कर देंगे कि हमारे कौन से कोर्स में क्या बेनिफिट है, क्या आपको दिया जाएगा, क्योंकि हमसे कहीं ज्यादा बेहतर वो लोग भी जानते हैं। समझ जो हमारे बच्चा आपके एग्जाम मेंटोर के तौर पर हैं तो वो लोग काफी चीजें जानते हैं, क्योंकि वो बीस की कड़ी है, समझो आप और हमारे बीस की कड़ी है ना, हमने पढ़ाया तो हमें अपडेट करते हैं कि सर यहाँ पर बच्चे की डिमांड ये चीजें, तो आप बिल्कुल सम्मान के साथ उनसे कभी कभार जब भी आप कभी कॉल करते हो तो सम्मान के साथ करेगा बात जब भी करोगे, मैं ये कहूंगा, ठीक है ना। और तो आज आप लोगों के लिए बच्चा जो EAD परिवार के द्वारा अपने विद्यार्थियों को घर बैठे तैयारी की हम लोग बात करेंगे, तो उसके लिए बच्चा बेस्ट जो भी ऑफर होंगे अलग अलग कोर्सेज पर आपको दिए जाएंगे, तो एक बार जरूर विजिट करिएगा और देखिएगा, ठीक है। बाकी हमारा जो Current Affairs का प्रोग्राम है वो बहुत अच्छे लेवल पे चल रहा है, ठीक है। और जिसके लिए बच्चे मैंने आपका फर्स्ट यानी कि आपके हम लोगों ने अभी मुश्किल से हमारा कब हम लोगों ने जो लॉन्च करा था इसे, तो हमने लॉन्च करा था बच्चा आपका 19 अप्रैल को, तो अब तक हमारे लगभग इसमें लगभग मेरे विद्यार्थियों 80 प्लस स्टूडेंट, 80 प्लस तो मैंने कल कल देखे थे, 80 प्लस स्टूडेंट इसमें जुड़े हैं। और रेगुलर देखिएगा इस प्रोग्राम में आपको क्या क्या मिल रहा है, तो डेली का क्विज मिलेगा, ठीक है, पिछले दो दिन से नहीं मिल रहा है डेली क्विज, यानी कि जो Current Affairs हम लोग पढ़ रहे हैं उसका क्विज वहां पर आपको देखने को मिल जाएगा। स्टैटिक जीके का आपको क्विज देखने को मिल जाएगा। दूसरा, आपको पीडीएफ के माध्यम से डेली क्या मिलेंगे, 25 एमसीक्यूज मिलेंगे, जो कि आपका जीएस का प्रैक्टिस हो जाएगा। अब मैंने आपको जो क्वेश्चन कराए वो पेपर में आपके पास मिल गए, ठीक है, आपने प्रिंट आउट निकाला या अपने मोबाइल फोन में ही आपने देखा और उसमें इंपॉर्टेंट की फैक्ट आपने ऐड कर लिए, ये आपको मिल रहा है। उसके बाद देखिए मेरे विद्यार्थियों, वीकली रिवीजन, यानी कि आपको वीकली रिवीजन पूरे हफ्ते भर में हमने क्या चीज पढ़ी वो आप लोगों को इसमें देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो ये तीन चीजें तो मैं अभी आपको दे रहा हूं, समझो। इसकी फीस आपका दस रुपए रखी गई। दस रुपए रखने की वजह फ्री की कोई वैल्यू नहीं होती है। फ्री में मुझे पता है कि आप लोग बच्चे एक बार भी पलट के नहीं देखोगे, क्योंकि आपको पता है यूट्यूब के अंदर इतना फ्री कंटेंट है, बहुत अच्छे लेवल का कंटेंट है, लेकिन फ्री आपको भी पता है कि आप लोग, ठीक है ना, हाँ क्विज ज्यादा रखें। अनिल कुमार विद्यार्थी क्विज का ज्यादा रखें, बिल्कुल अनिल विद्यार्थी। अभी क्योंकि ये सारी चीजें मुझे स्वयं अभी आपका देखना पड़ता है, इस वजह से थोड़ा कम है, लेकिन आगे देखिए एक बार जब रिदम में आ जाएंगे ना, सारी चीजें फ्लो में चलेगी, तो क्विज भी हम लोग जहां दस सवाल रख रहे हैं वहां पचास रख लेंगे, है ना, और उसको एक्सप्लेन करके भी रख लेंगे। तो ये चीजें देखो जैसे वाइड लेवल पे चलेगा। अभी देखो पहले तो लॉकडाउन, अब लॉकडाउन हमारी पूरी की पूरी जो स्ट्रेटजी होती है ना, जो रणनीति है, उसमें जब आपका बिल्कुल उथल पुथल, जब अस्थिरता आ जाती है, ठीक है ना, जब इस तरह की घट जब होता है बच्चा आपका इस तरह का एनवायरनमेंट जब क्रिएट होने लग जाता है या इस तरह के बच्चे चलते हैं, तो क्या हो जाता है कि पूरा अस्थिरता आ जाती है सब में। देखो विद्यार्थी पढ़ने के लिए भी दस बार सोच रहे हैं कि सर इसमें पढ़ूं या ना पढ़ूं। मैं तो यही कहूंगा सबसे बेस्ट मौका आप लोगों को अपने नोट्स को तैयार करना, और इसको आप लोग सकारात्मक लीजिएगा इस समय को। अगर लॉकडाउन की बात कर रहे हैं हम लोग, कर्फ्यू की बात कर रहे हैं, तो आप लोगों को तो पढ़ना है, समझो। आप ये सोचेंगे मेरे एग्जाम में थोड़ी कमी रह गई थी, उसे मैं अच्छे लेवल पर तैयार कर रहा हूं। हाँ, वो उसके लिए मैं कह रहा हूं जो विद्यार्थी सरकारी नौकरी के लिए या कंपटीशन एग्जाम के लिए हंड्रेड परसेंट अपना देना चाहता है। अब यहाँ पर बहुत सारे विद्यार्थियों का सवाल रहता है कि एग्जाम होगा कि नहीं होगा। एग्जाम बच्चा अगर एक महीने बाद एग्जाम होता है, आप उसके लिए कितने तैयार हो? आप पूरे महीने भर इसी उलझन में अटके रहे, एग्जाम होगा कि नहीं होगा, इसमें आप ना पढ़ पाए और समझो, और दस दिन बाद या बीस दिन बाद या एक महीने बाद एग्जाम आपके सामने आता है, तो उस समय को कोसेगा मत, ठीक है ना, क्योंकि समय गंजा होता है, समय बच्चा निकल गया उससे दोबारा लौट के नहीं आएगा। तो इस समय का सही से प्रयोग करिएगा, सही से प्रयोग करना सीखेगा, ठीक है ना। तो EAD परिवार के द्वारा 28 अप्रैल को यानी आज सभी जितने भी आपके जो कोर्सेज हैं एक बार जरूर विजिट करिएगा। सभी कोर्सेज, चाहे हमारे मैकेनिकल ब्रांच में, चाहे हमारे सिविल ब्रांच में, चाहे ELECTRICAL में, इलेक्ट्रॉनिक्स में, नॉन टेक्निकल में, सभी कोर्सेज पर आपका काफी ज्यादा छूट दी जा रही है। तो आप लोग अपनी तैयारी घर बैठे अच्छे लेवल पे कर सकते हो और इस समय पर जो पोर्शन आपका वीक है उस पोर्शन में अपने नोट्स भी तैयार कर सकते हो, ठीक है ना। तो विद्यार्थी आज की क्लास को यही समाप्त करते हैं, मिलेंगे हम लोग बच्चा आपका अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद, ठीक है। और उसके साथ साथ मैं आपको अपडेट कर देता हूं, जो विद्यार्थी इस वीडियो को बाद में भी देखेंगे तो मैं आपको बता देता हूं, सोनवीर सर, शैलेंद्र सर और अनुज सर की क्लास इस वजह नहीं चल रही है, समझो किस कारण से, तो उत्तराखंड के अंदर देहरादून डिस्ट्रिक्ट में समझो आपका कोरोना कर्फ्यू लगा हुआ है और सर लोग बच्चे आपका शहर से थोड़ा सा है तो शहर के अंदर ही, लेकिन थोड़ा दस पंद्रह किलोमीटर दूर से आते हैं, तो जिस कारण से स्टूडियो नहीं पहुंच पा रहे, तो इस कारण से उनकी क्लास बच्चा आपका ये अव्यवस्था तो मैं नहीं कहूंगा आपका, क्योंकि देखो हम लोगों ने तो पूरी व्यवस्था कर रखी है, अब सर लोग वहां से यहाँ पहुंचने में दिक्कत है, ठीक है। तो जो भी बच्चा अभी, क्योंकि सबसे पहले तो हमें जो भी आपके गाइडलाइन जारी किए गए उसे फॉलो करना पड़ता है, तभी तो एक एग्जाम्पल सेट होगा ना दूसरे के लिए, तो ठीक है। तो मेरे विद्यार्थियों इसके लिए आप लोग परेशान मत होएगा, जब सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा तो आपकी क्लासें रेगुलर चलती रहेगी, क्योंकि यूट्यूब के अंदर सर लोगों ने इतना कुछ दिया हुआ है कि आप लोग अगर उसे भी पढ़ोगे, एक बार उसे भी रिवीजन करोगे तो आपको तो समय का पता ही नहीं चलेगा। तो उन क्लासों को देखेगा सर लोगों ने, देखो रेगुलर क्लास होती है आपकी, उन्हें देखेगा, या पेड कोर्स में आपने अगर कोर्स लिया हुआ है तो अगर उन जो आपका नोट्स नहीं बनी है तो उन्हें नोट्स बनाते रहेगा, ठीक है ना, बहुत अच्छे लेवल पर तैयार हो सकता है आपका नोट्स वगैरह। तो चलिएगा विद्यार्थी आज की क्लास को यहीं समाप्त करते हैं, धन्यवाद। क्रिएटिव आकाश विद्यार्थी, बिल्कुल बिल्कुल विद्यार्थी हो, ठीक है ना। अभिषेक शर्मा विद्यार्थी पीडीएफ पांच बच्चा आप चैट में जाएगा, चैट में जाएगा, चैट में जाकर आ, हो जाएगी, ठीक है ना। अभिषेक विद्यार्थी मैंने आपको बताया ना, आप चैट बॉक्स में जाएगा, चैट बॉक्स में मैंने स्वयं ही अपलोड करी है, उससे हो जाएगा डाउनलोड आपका, ठीक है। आ, तीन बजे वाली क्लास होगी विद्यार्थी, बिल्कुल मेरी जितनी भी क्लासें हैं वो सभी होगी और कुछ नई क्लासें भी आपको देखने को भी मिलेगी।